किसानों के अशिर्वाद बने रहें ताकि हम देश के किसानों का कल्यार करते रहें शीराम गुलाब ची आपका बहुत बहुत धन्यवाद अब हम मानि प्रदान मंत्री जी से देश को संबोधित करने का अंडोध करते हैं देश भर से जुड़े मेरे किसान भाई बहन इस कारकम में देश में अलग अलग सानों से जुड़े केंद्र सरकार के मंत्रीगान, राज सरकारों के मंत्रीगान, आदर्णिय से भी मुख्य मंत्रीगान, पंचायत से लेकर के पार्लामेंट तक चुने हुए सारे जन प्रतिनी दी और सब गावों में जाकर किसानों के बीच में बैठे हैं मैं आप सबको और मेरे किसान भाईयों बहनों को मेरी तरब से निवश्कार किसानों के जीवन में खुशी ये हम सभी की खुशी बढ़ा देती है और आज का दिवस तो बहुती पामन दिवस भी है किसानों को आज जो सन्मान निदी मिली है उसके साथ ही आज का दिन कई अवसरों का संगम बनकर भी आया है सभी देश्वासियों को आज क्रिस्मस की भी बहुत बहुत शुब कामना है मेरी कामना है क्रिस्मस का ये त्योहार विश्व में प्रेम शान्ती और सद्भाव का प्रसार करें साथियों आज मोक्सदा एकादसी है गीता जेन्ती है आज ही भारत रतना महामना मदन मोहन मालेविया जी की भी जेन्ती है देश के महान कर्मयोगी हमारे प्रेणा पुरुष स्वर्गे अटल विहरी वाजपाई जी की भी आज जन्म जेन्ती है उनकी स्मृति में आजदेश गुड गवरनंस देवी मना रहा है साथियों अटल जी ने गीता के संदेशों के अनुरूप जीवन जीने का लगातार प्रयास किया गीता में कहां गया है स्वेव स्वेव कर्मनी अभीरतह संसिद्धिम लबते नरह यानि जो अपने स्वाभावित कर्मों को तत्परता से करता है उसे सिद्धी मिलती है अटल जी ने भी अपना पूरा जीवन राष्ट के प्रती अपने कर्मों को पुरी निष्टा से निभाने में समर्पित कर दिया सूशासन को गुड गवर्ननस को अटल जी ने भारत के राजनिती और सामाजिक विमर्ष का हिश्चा बनाया गाव और गरीब के विकास को अटल जी ने सर्वच्च प्रात्विक्ता दी प्रधान म्रंत्री ग्राम सडग योजना हो या फिर स्वर्णिम चतुर्भू योजना हो अन्तियोदय अन्य योजना हो या फिर सर्वच्च अभियान हो रास्त जीमन में सार्थक बढ़लाव लाने वाले अनेक कदम अटल जी ने उठाए आज पूरा देश उनको स्मरण कर रहा है अटल जी को नमन कर रहा है आज जिन कुरुसी शुधारों को देश ने जमीन पर उतारा है उनके सुत्रदार भी एक प्रकार से अटल विहारी बाजपई भी थे साथियों अटल जी गरीबों के हीत में किसान के हीत में बनने वाली सभी योजनाव में होने वाले ब्रस्टाचार को राष्ट्रिय रोग मानते थे आप सब को याद होगा उन्होंने एक बार पहले की सरकारों पर कटाश करते हुए एक पूर्व प्रधान मंत्री की बात याद दिलाई थी और उनको याद दिलाते हुआं उन्होंने कहा था कि रुपिया चलता है तो रुपिया गिस्ता है रुपिया गिस्ता है तो हाथ में लगता है और धीरे से जेवों में चला जाता है मुझे संतोस है कि आज रुपिया गिस्ता है और नहीं किसी गलत हाथ में लगता है दिल्ली से जिस गरीब के लिए रुपिया निकलता है वो उसके बैंक खाते में सीधा पहुंचता है अभी हमारे करशी मंत्री नरज रसी जी तोमर ने इसके विशे में विस्तार से हमारे सामने रखा है पी-एम किसान सम्मान निधी इसका ही एक उत्तम उदारन है आज देश के नव करोड से जाना किसान परिवारों के बैंक खाते में सीधे एक कॉंपिटर की क्लिक से अठारा हजार करोड रुपे से भी जादा रकम उनके किसानों के बैंक के खाते में जमा हो गये है जब से यह योजना शुरू भी है तब से एक लाग दस हजार करोड रुपे से जादा एक लाग दस हजार करोड रुपे से जादा किसानों के खाते में पहुंच चुके हैं और यही तो good governance है यही तो good governance टेकनोलोजी के द्वारा उप्योग किया गया है 18,000 करोड से जादा रुपिये पल भर में कुछी पल में सीधे किसानों के बैंक खातों में जमा हो गए है कोई commission नहीं कोई cut नहीं कोई हेरा फेरी नहीं टेकनोलोजी का इस्तमाल करते हुए PM किसान सम्मान योजना में ये सुनिशित किया गया है कि लिकेज नहो राज्य सरकारों के माध्यम से किसानों का online registration होने के बाद उनके आधार नमबर और बैंक खातों का verification होने के बाद इस वबस्ता का निर्मान हुआ है लेकिन मुझे आज इस बात का अपसोस भी है कि पूरे हिंदुस्तान के किसानों को इस योजना का लाब मिल रहा है सभी विचारधारा की सरकारे इससे जुड़ी है लेकिन एक मात्र एक मात्र पस्चिम मंगाल सरकार वहां के सत्तर लाख से अधिक किसान मेरे किसान भाई बेहन बंगाल के इस योजना के वो लाब नहीं ले पा रहे है उनको ये पैसे नहीं मिल पा रहे है क्योंकि बंगाल की सरकार अपने राजनितिक कारणों से उनके राज़े के किसानों को भारत सरकार से पैसा जाने वाला है राज़े सरकार को एक पोड़ी का खर्चा नहीं है फिर भी वो पैसे उनको नहीं मिल रहे है कई किसानों ने भारत सरकार को सीधी चिठी लिखी भी है उसको भी वो माननेता नहीं देते हैं यह आप कल्पना कर सकते हैं कि इतने लाखों किसानों ने लाब लेने के लिए योजना के लिए हर्जी की ओनलाइन अवेदन कर चुके हैं लेकिन वहां की राजसरकार उसको भी अटका करके बैठ गई है भाईयो बेनों मैं हैरान हूँ और यह बात मैं आज देश वाद्शों के सामने बड़े दर्व के साथ बड़े पीड़ा के साथ कहना चाहता हूँ जो लोग 30-30 साल तक बंगाल में राज करते थे एक ऐसी राजनीतिक विचारधारा को लेकर के बंगाल को कहां से कहां लाकर के उन्होंने हालत करके रखी है सारा देश जानता है और ममता जी ये 15 साल पूरा ने भाषन सुनोगे तो पता चलेगा कि इस राजनीतिक विचारधारा ने बंगाल को कितना बरबात कर दिया था अब ये कैसे लोग हैं बंगाल में उनकी पार्टी है उनका संगटन है तीस साल सरकार चलाईए कितने लोग होंगे इनके पार एक बार भी इन लोगोंने किसानों को ये दो हजार रुपिया मिलने वाला कारकाम है बंगाल के अंदर कोई अंदोलन नहीं चलाया अगर आल के दिल में किसानों के लिए इतना प्यार था बंगाल में आपकी धर्ती है तो आपने बंगाल में किसानों को न्याई दिलाने के लिए प्रदान मंत्री किसान सम्मान योजना के पैसे किसानों को मिले इसके लिए क्यों अंदोलर नहीं किये क्यों आपने कभी आवाज नहीं उठाई और आप वहां से उठकर के पंजाब पहुँच गए तब सवाल उठता है और पस्चिब बंगाल की सरकार भी देखिए अपने राज्य में इतना बड़ा किसानों को लाप, सत्तर लाग किसानों को इतना दन मिले हजारों क्रोड रुपया मिले वो देने में उनको राजनीति आड़े आती है लेकिन वही पंजाब जाकर के जो लोग के साथ वो मंगाल में लराई लरते हैं यहां आकर के उनसे गुपचुप करते हैं क्या देश की जनता इस खेल को नहीं जानती है क्या देश की जनता को इस खेल का पता नहीं है जो आज विपक्षमे हैं उनकी इस पर जुबान के बंद हो गई है क्यों चुप हैं साथियों आज जिन राजनितिक दलों के लोच अपने आपको इस राजनितिक प्रवा में जब देश की जनता ने उन्हों निर्नकार दिया है तो कुछ न कुछ ऐसे इवेंट कर रहे हैं इवेंट मेनेजमेंट हो रहा है ताकि कोई सेलफी ले ले कोई फोटो चप जाए कहीं टीवी पर दिखाई दे और उनकी राजनिति च देख लिया है यह देश के सामने एक्सपोज हो गए हैं स्वार्त की राजनिति का एक मुद्दा भद्दा उदारन हम बहुत बारीकी से देख रहे हैं जो दल पस्चिम मंगाल में किसानों के अहीत पर कुछ नहीं बोलते हैं वो यहां दिल्ली के नागरीकों को परिशान कर पर लगे हुए है देश की अर्थनीति को बर्वात करने पर लगे हुए है और वो भी किसान के नाम पर इन दलों को आपने सुना हुआ अमन्डिया मंडिया बोल रहे है एपिमसी की बात कर रहे हैं और बड़ी-बड़े हेडलाइन ले लेने बाशन कर रहे हैं लेकिए यह वही दल वही जंडे वाले वही विचारदारा वाले जो नहीं बंगाल को बरबाद किया केरल के अंदर उनकी सरकार है इसके पहले जो पचाच साल शाट साल तक देश पर नाज करते हैं उनकी सरकार थी केरल में एपीम से नहीं है मंडिया नहीं है मैं ज़रा इनको पूछता हूँ यहाँ फोटो निकालने के कारकम करते हैं अरे केरल में अंदोलन करके महाँ तो एपीम सिल चालू करवाओ पंजाब के किसानों को गुमरा करने के लिए आपके बाश समय है केरल के अंदर यह व्यवस्ता नहीं है अगर यह व्यवस्ता अच्छी है तो केरल में क्यों नहीं है क्यों आप दोगली निती ले करके चल दे हो यह किस तरह की राज़ेती करने है जिसमें कोई तर्क नहीं कोई तर्थे नहीं है सिर्फ जूठे आरोब लगाओ सिर्फ अप्षाएं फेलाओ हमारे किसानों को डणा दो और भले भोले किसान कभी कभी आपके बातों में गुमरा हो जाते है भाईयों बहनों ये लोग लोग तंत्र के किसी पहमाने को किसी परामेटर को मानने को तयार नहीं है इन्हें सर्फ अपना अलाप अपना स्वात नजर आ रहा है और मैं जितनी बाते बता रहा हूं किसानों के लिए नहीं बोल रहा हूं किसानों के नाम पर अपने जंडे लेकर के जो खेल खेल रहे हैं अब उनको इस सच सुनना पड़ेगा और हर बात को किसानों को गाली दी, किसानों को अप्पानित किया, ऐसे करकर के बच नहीं सकते हो आप लोग ये लोग अख़बारों और मिडिया में जगह बना करों, राजरितिक मैदान में खुद के जिंदा रहने की जड़ी बुट्टी खोज रहे हैं लेकिन देश का किसान उनको पहचान गया है, अब देश का किसान उनको ये जड़ी बुट्टी कभी देने वाला नहीं है कोई भी दियार राजनीति लोग तंदर में राजनीति करने का उनको हक है, हमें उसका विरोध नहीं है लेकिन निर्दोष किशानों की जिन्दकी के साथ न खेले, उनके भविश के साथ खिलवार न करें, उन्हें गुम्रा न करें, ब्रमित न करें, साथ क्यों, ये बही लोग हैं, जो बर्सों तक सत्ता में रहें इनकी नीतियों की बज़र से, देश की कर्शी और किसान का उतना विकास नहीं हो पाया, जितना उसमें सामर्थ था पहले की सरकारों की नीतियों की वज़र से सबसे ज़्यादा बर्बाद वो किसान हुआ जिसके पास न तो ज़्यादा जमीन थी न ज़्यादा संसादन इस छोटे किसान को बैंकों से पैसा नहीं मिलता था क्योंकि उसके पांस तो बैंक खाता तक नहीं था पहले के समय में जो फसल बिमा योजना थी उसका लाब भी इन छोटे किसानों के लिए तो कहीं नामों निशान नहीं था कोई का दुका कहीं मिल जाए तो अलग बात है इस छोटे किसान को खेट सिंचने के लिए नप पानी मिलता था नप बिजली मिलती थी वो हमारा बेचारा गरीब पिसान अपना खून पसिना लगा कर वो खेतों में जो पैदा भी करता था उसे बेचने में भी उसकी हालत खराब हो जाती थी इस छोटे किसान की सूध लेने वाला कोई नहीं था और आज मैं देश वास्चों को फिर याद दिलना चाहता हूं देश में इन किसानों की संख्या छोटी नहीं है जिन के साथ या न्याय किया गया है न ये संख्या अस्षी प्रतिशत से जादा किसान इस देश में है करीब करीब दस करोड से भी जादा जो इतने वर्षों तक सत्ता में रहे उन्होंने इन किसानों को अपने हाल पर छोड़ दिया था चुनाव होते रहे सरकारे बनती रही रिपोर्ट आती रही आयोग बनते रहे बादे करो भुला दो करो भुला दो यहीं सब हुआ लेकिन किसान की स्थिति नहीं बढ़ ले नतीजा क्या हुआ गरीब किसान और गरीब होता गया क्या देश में इस स्थिति को बदलना आवश्यक नहीं था मेरे किसान भाई और बैनों 2014 में सरकार मनने के बाद हमारी सरकार ने नई अप्रोच के साथ काम करना शुरू किया हमने देश के किसान की छोटी छोटी दिक्कतों और क्रशी के आधुनी करन उसे भविश्यकी जरूरतों के लिए तैयार करने दोनों पर एक साथ ध्यान दिया हम बहुत सुनते थे कि उस देश में खेती इतनी आधुनिक हैं वहां का किसान इतना सम्रुद्ध हैं और कभी इस्राइल का उधाण सुनते रहते थे हमने दुनिया भर में किसी छेत्र में क्या क्रांती आई हैं क्या बढ़लाव आए हैं क्या नए इनिसिट्य आए हैं क्या अर्थववस्णा के साथ कैसे जोड़ा है सारी चीजों का गहन अध्यन किया इसके बाद हमने अपने अलग अलग लक्ष बनाए और सभी पर एक साथ काम शुरू किया हमने लक्ष बना कर काम किया कि देश के किसानों का खेती पर होने वाला खर्च इन्पुट कोस्ट ये कम हो, उसका खर्चा कम हो स्वाइल हेल कार्ट, यूरिया के नीम कोटिंग, लाखो की संक्या में सोलर पंप, ये सारी योजनाए उनका इन्पुट कोस्ट कम करने के लिए एक के बाद वाद एक उठाई गी, हमारी सरकार ने प्रहास किया कि किसान के पंश एक बहतर फसल भीमा कबच हो आज देश के करोड़ों किसानों को पी-एम फसल भीमा योजना का लाब हो रहा है और मेरे प्यारे किसान भाईयों भेनों, अभी जब मैं किसान भाईयों से बात कर रहा था तो मुझे हमारे महराष्टर लातूर के गनेश जी ने बताया कि डाहेजार रुपया उन्होंने दिया और चोवण हजार रुपया करीब-करीब मिला मामुली प्रियम के बढ़ले किसानों को पिछले साल में 87,000 करोर रुपय कलेमरासी मिली है करीब-करीब 90,000 करोर मामुली प्रियम दिया किसानोंने मुसीबत के समय एक फसल विमा उनको काम आया हमने इस लक्ष पर भी काम किया कि देश के किसान पास खेत में सीचाई की पर्याप्त सुभिदा है। साथियों, हमारी सरकार ने प्यास किया कि देश के किसानों को फसल की उचित कीमत मिले। हमने लंबे समय से लटकी स्वामिनाथन कमिटी की रिपोर्ट के नुसार लागत का डेड़ गुना MSP किसानों को दिया। पहले कुछी फसलों पर MSP मिलती थी, हमने उनकी भी संख्या बढ़ाई। पहले MSP का एलान अकबारों में छोटी सी जड़ा जगा बनाना खबर के तोर पर आप चपता था। किसानों तो खिलाब नहीं पहुंता था। कहीं तराजुई नहीं लगते थे। और इसलिए किसान के जीवन में कोई बढ़ला भी नहीं आता था। हम आज MSP पर रिकार्ड सरकारी खरीद कर रहे हैं। किसानों की जेम में MSP का रिकार्ड पैसा पहुंच रहा है। जो आज किसानों के नाम पर आंदोलन कर रहे हैं। वो जब उनका समय था तब चूप मार करके बैटे हुए थे। यह जितने लोग आंदोलन चला रहे हैं। यह उस सरकार के हिस्सेदार थे, समर्थन करते थे। और यही लोग स्वामी नाथन कमिटी के रिपोर्ट के उपर बैट गए थे। सानों तक बैट गए थे। हमने आकर के निकाला क्योंकि हमारे दिल में किसान की जिन्दगी के उभला करना, कल्यान करना यह हमारा जीवन का मंत्रा इसले कर रहे है। सात्यों, हम इक दिशा में भी फसल बेचने के लिए किसान के पास सिर्व एक मंडी नहीं, बल्कि उसको विकल्प मिलना चाहिए, बाजार मिलना चाहिए। हमने देश की एक हजार से जादा कुर्शिमंडियों को ओनलाइन जोड़ा, इन में भी एक लाग करोड रुपे से जादा का कारोबार किसानों ने कर दिया है, किसान ओनलाइन बेचना शुरू किया है। साथियों, हमने एक और लक्ष बढ़ाया, कि छोटे किसानों के समू बने, ताकि वो अपने खेत्र में एक सामुहिक ताकत बनकर काम करे। आज देश में दस हजार से जादा किसान उत्वा तक संग एपी ओ बनाने का भ्यान चल रहा है। उन्हें आर्थिक मदद दी जा रही है। अभी हम महराज गंके राम गुलाब जी से सून रहे हैं थे। तीन सो के करीबी किसानों को इखटा किये हैं उन्हें और पहले की तुना में डेड़ गुना भाव से माल बेचना सुरू हुआ है। एप्पियो मनाये हैं उन्हें। वैज्यानिक तरीके से खेती में मदद ली और आज उनको फायदा हो रहा है। साथ्यों हमारे क्रिशिक शेत्र के सबसे बड़ी आवशकता है। गाउं के पास ही बंडारण, कोल्ड स्टोरेज, इसकी आधुनिक सिविधां कम कीमत पर हमारे किसानों को उपलब्द हो। हमारी सरकार ने इसे भी प्रात्मिक्ता दी है। आज देश भर में कोल्ड स्टोरेज का नेटवर्ग विक्सित करने के लिए सरकार करोणों रुपिय का निवेश कर रही है। हमारी नीतियों में इस पर भी बल दिया गया है कि खेती के साथी किसान के पास आय बढ़ाने के दूसरे विकल्पी भी हो। हमारी सरकार मचली पालन, पशू पालन, डेरी उद्योग, मदुमक्ठी पालन सभी को प्रोच्षाइद कर रही है। हमारी सरकार ने ये भी सुनिशित किया कि देश के बैंकों का पैसा देश के किसानों के काम आये। 2014 में जब हम पहली बार सरकार में आये और शुरू आप थी हमारी, 2014 में जहां साथ लाग करोड रुपिय का प्रावधान एक किसानों के लिए किया गया था, धन के लिए। वही इसे अब करीब 14 लाग करोड रुपिय यानि दो गुना किया गया है ताकि किसान को करज मिल सके हैं। बीते किस के दही महिनों से करीब डाइक करोड छोटे किसानों को किसान क्रेडिट कार से जोड़ा गया है और अभ्यान तेजी से चल रहा है। हम मचली पाला को पच्छू पाला को उनको भी किसान करेडिट कार दे रहे हैं। यह लाब उनको भी अब दिया जा रहा है। साथियों हमने इस लक्ष पर भी काम किया खेती की दुनिया में क्या चल रहा है। इसके लिए देश में आदुनिक क्रुशी संस्तान हो। बीते वर्षों में देश में अनेक नए क्रुशी संस्तान बने हैं। क्रुशी की पढ़ाई की सीटे बढ़ी हैं। और साथियों खेती से जुड़े इन सारे प्रयासों के साथ ही हमने एक और बड़े लक्ष पर काम किया। यह लक्ष है गाउं में रहने वाले किसान का जीवन आसान हो। साथियों आज जो किसानों के लिए इतने आशु बहा रहे हैं। इतने बड़े-बड़े बयान दे रहे हैं। बड़ा दुख दिखा रहे हैं। जब ये लोग सरकार में थे तब इन्हों ने किसानों का दुख उनकी तकलीब दूर करने के लिए क्या किया ये देश का किसान अच्छी तरह जानता है आज सिर्फ खेती नहीं बल्कि उसके जीवन को आसान बनाने के लिए हमारी सरकार उसके दरवाजे तक पहुंची है खेत क के मेर तक पहुंची है आज देश के छोटे और सिमान किसान को अपना पक का घर मिल रहा है सावचालय मिल रहा है साब पानी का नल मिल रहा है यही किसान है जिसे बीजली के मुप्त connection गैस के मुप्त connection मेलित बहुत बड़ा लाब हुआ हर साल आइशमान भारत योजना के तहट पांच लाख रुपीय तक के मुप्त इलाज की सुभीधा ने अज मेरे छोटे किसान के जीवन की बहुत बड़ी चिंता कम की है नब्बे पैसे प्रति दिन यानि एक चाय से भी कम किमत नब्बे पैसे प्रति दिन और एक उर्पिया महिना के प्रिमियम पर बीमा ये मेरे किसानों के जीवन में बहुत बड़ी ताकत है साथ वर्ष की आयू के बार तीन हजार उपिये मासिक पैंसन ये सुरक्षा कबज भी आज किसान के पास है साथियों आज कल कुछ लोग किसान की जमीन की चिंता करने का दिखावा कर रहे हैं किसानों की जमीन हड़प में हड़पने में कैसे कैसे लोगों के नाम अखबारों में चमकते रहे हैं हम जानते हैं इन लोग तब कहां थे जम माली काना दस्तावेज के अभाव में किसानों के घर और जमीन पर अवैद कबजे हो जाते थे गाउं के छोटे और सिमान किसानों को खेत मजूरों को इस अधिकार से इतने सालों तक वंचित किस ने रखा इसका जवाब इन लोगों के पास नहीं है गाउं में रहने वाले हमारे भाई बहनों के लिए ये काम आज हो रहा है अब गाउं में किसानों को उनके मकान का जमीन का नक्षा और कानूनी दस्तावे दिया जा रहा है टेकनोलोजी की मदद से स्वामित्म योजना के बात अब गाउं के किसान को भी जमीन और घर के नाम पर बैंक से कर्ज मिलना आसान हुआ है साथियों बदलते समय के साथ अपनी एप्रोच का विस्तार करना भी उतना ही जरूरी है हमें 21 सदी में भारत की इस कृषी को आधुनिक बनाना ही होगा और इसी का बिड़ा देश के करोर किसानों ने भी उठाया है और सरकार भी उनके साथ कंदे जे कंदा मिला करके आगे बढ़ने के लिए कृत्त संकल्प है आज हर किसान को यह पता है कि उसकी उपज का सबसे अच्छा दाम कहां मिल सकता है पहले क्या होता था कि अगर मंडी में बहतर दाम नहीं मिलते थे या फिर उसकी उपज को दोयम दर्जी का बता कर खरीने से इनकार कर दिया जाता था तो किसान मझबूरी में ओने पोने दामों पर अपनी उपज बेचने को मजबूर रहता था इन कुरुशी सिधारों के जरिये हमने किसानों को बहतर विकल्प दिये हैं इन कानुनों के बाद आप जहां चाहे जिसे चाहे अपनी उपज बेच सकते हैं मेरे किसान भाईयों बेहनों मेरे इन शब्दों को आप ध्यान से सुनिये मैं फिर से कह रहा हूँ कि आप अपनी फ़सल को जहां चाहे आप निरे करके बेश सकते हैं आपको जहां सही दाम मिले आप वहाँ पर उपज बेश सकते हैं आप न्यूनतन सवर्थन मुल्य यानि MSP पर अपनी उपज बेशना चाहते हैं आप उसे बेश सकते हैं आप मंडी में अपनी उपज बेचना चाहते हैं आप बेच सकते हैं आप अपनी उपज का निरियात करना चाहते हैं आप निरियात कर सकते हैं आप उसे व्यापारी को बेचना चाहते हैं आप बेच सकते हैं आप अपनी उपज दूसरे राज्य में बेचना चाहते हैं आप बेच सकते हैं आप पूरे गाउं के किसानों को एपियों के माध्यम से इखटा कर अपनी पूरी उपज को एक साथ बेचना चाहते हैं आप चीप जैम दूसरे कंजूमर उत्पादों की वेल्यू चेन का हिस्सा बनना चाहते हूं आप ये भी कर सकते हैं कि देश के किसान को इतने अधिकार मिल रहे हैं तो इसमें गलत क्या है कि इसमें गलत क्या है कि अगर किसानों को अपने उपज बेचने का विकल्प आउनलाइन माद्यम से पूरे साल और कहीं भी मिल रहा है साथियों आज नए कुरुशी सुधारों के बारे में असंग के जूट फैलाए जा रहे हैं कुछ लोग किसानों के बीच ब्रह्म फैला रहे हैं कि MSP समाप्त की जा रही है तो कुछ लोग अफाय फैला रहे हैं कि मंडियों को बंद कर दिया जाएगा मैं आपको फिर ध्यान दिलाना चाहता हूं कि इन कानुनों को लागू हुए तई महने बीच गए हैं क्या आपने देश के किसी एक कौने में एक भी मंडि के बंद होने की खबर सुनी हैं जहां तक MSP का सवाल है हाल के दिनों में सरकार ने बहुत सी फसलों का नियूनतम समर्दन मुल्य भी बढ़ा दिया है एक कुरुशी सुधारों के बाद भी हुआ है नए कुरुशी कानुनों के बाद भी हुआ है इतना ही नहीं जो लोग किसानों के नाम पर बात करते हैं न यह जो आंदोलन चल रहा है उसमें कई सच्चे और निर्दोस किसान भी हैं ऐसा नहीं है कि सब वो राजनितिक विचारदार वाले सुर्फ नेता है बागी भले भले किसान है उनको जाकर एक सिक्रेट पूछोगे कि भाई आपकी कितनी जमीर हैं क्या पैदा करते हो इस बार बेचा की नहीं बेचा तो वो भी बताएगा हाँ वो MSP में बेचकर का है और जब MSP में भी खरीजी चल रही थी नहीं तब वो अंदोलन को उन्होंने स्थंडा कर दिया था क्योंकि उनको मालूम था कि अभी जरा किसान मंडी में जाके के माल बेच रहा है तो वो सब विक्री हो गई काम हो गया फिर उन्होंने अंदोलन चूर किया साथियों वास्तिविक्ता तो यह है कि बड़े हुए न्यूनतम समर्तन मुल्ले MSP पर सरकार ने किसानों की उपज़की रिकॉर्ड्स तरपर खरीदी किया और वो भी नए कानुन बनने के बाद और एक अहम बात इन कुरुशी सुधारों से सरकार ने अपनी जिम्मेदारिया बढ़ाई है उदान के तौर पर एग्रिमेंट फार्मिंग की बाद ही ले लीजिए कुछ राज्यों में ये कानुन ये प्रावधान कई सालों से हैं पंजाब में भी है वहां तो प्रावेट कंपनियां एग्रिमेंट करके खेती कर रही है क्या आप जानते हैं पहले के कानुनों में समझोता तोड़ने पर किसानों पर पैनल्टी लगती थी मेरे किसान भाईयों को भी किसे ने समझाय नहीं होगा लेकिन हमारी सरकार ने ये सुधार किया और सुनिशित किया कि मेरे किसान भाईयों बर पैनल्टी या किसी तरह का जुर्माना नहीं लगेगा शाथियों आप ये भली भाती जानते हैं कि पहले अगर किसी कारणवस किसान मंडी नहीं भी जा पता था तो वो क्या करता था वो किसी ट्रेडर को अपना माल बेख देता था ऐसे में वो व्यक्ति किसान का फायदा ना उठा पाए उसके लिए भी हमारी सरकार ने कानूनी उपाई किये हैं खरीदार समय से आपका भुक्तान करने के लिए अब कानूनन बाद्य हैं उससे रसित भी काटनी होगी और तीन दिन के भीतर भुक्तान भी करना होगा नहीं तो ये कानून किशान को सक्ति देता है, ताकत देता है, वो अधिकारियों के पाथ जाकर कानूनी तंत्रका सहरा लेकर अपना पैसा प्राप्त कर सके ये सारी चीजें हो चुकी है, हो रही है, खबरे आ रही है कि कैसे एक-एक करके हमारे देश के किसान भाई इन कानूनों का फाइदा उठा रहे है, सरकार किसान के साथ हर कदम पर खड़ी है, किसान चाहे जिसे अपनी उपज बेचना चाहे, सरकार ने ऐसी व्यवस्ता की है, कि एक मजबूत कानून और लीगल सिस्टिम किसानों के पक्ष में खड़ा रहे हैं, साथियों, कुरुशी सुधारों का एक और एहम पक्ष भी ये के लिए समझना जरूरी है, अब जब कोई किसान के साथ एग्रिमेंट करेगा, तो वो ये भी चाहेगा कि उपज अच्छी से अच्छी हो, इसके लिए एग्रिमेंट करने वाला किसानों को अच्छे बीच, आधुनिक तक्निक, अत्याधुनिक उपकरान, विशेशज्यता, ये हासिल करने में मदद करेगा ही करेगा, अच्छी उपज के लिए सुभीदाएं किसानों के दरवाजे पर उपलब्द करवाएगा, एग्रिमेंट करने वाला व्यक्ति बाजार की ट्रेंड से पूरी तरफ वाकिब रहेगा, और इसी के अनुरूप हमारे किसानों को बाजार की मांग के हिसाब से काम करने में मदद करेगा, अब आपको मैं एक और सिती बताता हूं, अगर किसी बज़े से, किसी परेशानी की बज़े से, किसान की उपज अच्छी नहीं होती, या फिर बरबाद हो जाती है, तो भी, यह याद रखिए, तो भी, जिसने एग्रिमेंट किया है, उसको किसान को उपज का जो द देना ही पड़ेगा, एग्रिमेंट करने वाला अपने एग्रिमेंट को अपनी मर्जी से खत्म नहीं कर सकता है, लिकिन दूसरी तरफ, अगर किसान एग्रिमेंट को किसी भी वज़े से खत्म करना चाहता है, तो किसान कर सकता है, सामने वाला नहीं कर सकता है, क्या यह स्थ किसानों के लिए फाइदयमन है कि नहीं है कि सबसे ज्याज़ा एक इस्षान को है कि नहीं है कि कि इसान को फाइदा होने वाली गारंटीम है कि एक और सवार कि लोगों ने उचान करके रखा हुआ आपके मन में भी आता होगा अगर किसी स्थिति में उपज अच्छी हुई, मार्केट बहुत शांदार हो गया, जो एग्रिमेंट में था उससे भी ज्यादा मुनाफ़ा एग्रिमेंट वाले को मिल रहा है, अगर ऐसा होता है, तो एग्रिमेंट का जितना पैसा है वो तो देना ही दे है, लेकिन अगर ज्यादा मुनाफ़ा स्थितियों में किसान एग्रिमेंट में तय किये गे मुल्ले के अलावा, जैसा मैंने कहां, बोनस का भी वो हकदार होगा, पहले क्या होता था, याद है न, सारा रिस्क किसान का होता था, और रिटरन किसी और का होता था, अब नए कृशी कानूनों और सुधार के बाद स्थिति पूरी तरह किसानों के पक्ष में हो गई है, अब सारा रिस्क एग्रिमेंट करने वाले व्यक्तिया कम्पनी का होगा, और रिटरन किसान का होगा, साथियों, देश के कई भागों में, एग्रिमेंट फार्मिंग को पहले भी परखा गया है, उसे कसोटी पर कशा गया है, क्या आपको पता है कि दुनिया में आज सबसे ज़्यादा दुग्द उत्पादन, मिल्क प्रोड़क्शन करने वाला देश कौन सा है, ये देश कोई और नहीं, हमारा हिंदुस्तान है, हमारे पशुपालग, हमारे किसान के मैनत है, आज डेरी सेक्टर में, बहुत सी सहकारी और नीजी कमपनियां, किसानों से, दुग्द उत्पादकों से, दुद्ध खरीती हैं, और उसे बाजार में बेचती हैं, ये मोडल कितने वर्सों से चला रहा है, क्या आपने कभी सुना, कि किसी एक कमपनी या सहकारी सहुता ने, बाजार पर अपना कबजा जमा लिया, अपना एकादित कार कर लिया, क्या आप उन किसानों और उन दुग्द उत्पादकों के सबलता से परिचित नहीं हैं, जिनने डेरी सेक्टर के इस काम से लाभ हुआ है, एक और सेक्टर है, यहाँ पर हमारा देश बहुत आगे हैं, मुर्गी पालत, आज भारत में सबसे ज़्यादा अंडों का उत्पादन होता है, पूरे पौर्टरी सेक्टर में बहुत सी बड़ी कंपनियां काम कर रही हैं, कुछ छोटी कंपनियां भी हैं, तो कुछ थानिय खरीदार भी इसके अफशाय में जूटे हैं, इस सेक्टर से कि हमारे किसानों को, कृषी सेक्टर को इसी तरह का विकास करने का आउसर मिले, जैसा पौर्टरी और डेरी सेक्टर को मिला है, हमारे किसानों की सेवा में, जब बहुत सी कंपनियां, व्यवसाय के कई तरह के प्रतिस्परदी रहेंगे, तो उन्हें अपनी उपच का ज़् बहतर पहुच भी संभव होगी, साथियों, नए कृषी सुधारों के जरिये, भारतिय कृषी में नई टेक्नलोजी को भी प्रवेश मिलेगा, आधुनिक तक्रिक के जरिये, हमारे किसान अपनी उपच को बढ़ा सकेंगे, अपनी उपच को विवितता दे सकेंगे, अपनी उपच की बहतर डंग से पैकेजिंग कर सकेंगे, अपनी उपच में वैल्यू एडिशन कर सकेंगे, एक बार ऐसा हो गया, तो हमारे किसानों की उपच की पूरी दुनिया में मांग होगी, और ये मांग और लगातार बढ़ेगी, हमारे किसान सिर्फ उत्पादक नहीं, बल की खुद निर्यातक बन सकेंगे, दुनिया में कोई भी अगर क्रिशी उत्पादों के जरिये बाजार में अपनी धाक जमाना चाहेगा, तो उसे भारत आना पड़ेगा, अगर दुनिया में कहीं भी क्वालिटी और कॉंटिटी दोनों की जरुरत होगी, तो उन्होंगे ब जब हमने दूसरे सेक्टर में इन्वेस्टमेंट और इनोवेशन बढ़ाया, तो हमने आए बढ़ाने के साथ ही उस सेक्टर में ब्रांड इंडिया को भी स्थापित किया, अब समय आ गया है कि ब्रांड इंडिया दुनिया के कुरुशी बाजारों में भी खुद को उतनी ह साथ के साथ स्थापित करें, साथियों, कुछ राजनितिक दल, जिन्हें देश की जनता ने लोकतांत्रिक तरीके से नकार दिया है, वो आज कुछ किसानों को गुमरह करके, जो कुछ भी कर रहे हैं, उन सब को बार बार नम्रता पुर्वक, सरकार की तरफ से अनेक प्रयासों के बावजुद भी, किसी ने किसी राजनितिक कारण से, किसी ने बंदी-बंदी राजनितिक विचारदारे के कारण से, ये चर्चा नहीं होने दे रहे हैं, किसी कानूनों के संदर्ब में, ये जो पुलिटिकल पार्टी की विचारदारा वाले जो कुछ लोग हैं, जो किसानों के कंदे बंदू के फोर रहे हैं, कुरुशी कानूनों के संदर में उनके पास ठोस तर्क न होने के कारण वो भाती-भाती के मुद्धों को किसानों के नाम पर उचाल रहे हैं आपने देखा होगा जब प्रारम हुआ था तो उनकी इतनी मांग थी कि पी MSP की गारंटी दो उनके मन में जिन्यून क्योंकि वो किसान थे उनको लगा कहीं ऐसा तो ना हो लेकिन इसका माहूल दिखा कर कि ये राजनीतिक विचारगार वाले चड़ बैठे और अब MSP वगेरे बाजू में क्या चल रहा है ये लोग हिंसा के आरोपी ऐसे लोगों को जैल से छुड़ाने के मांगे कर रहे हैं देश में आधुरिक हाइवेज बने निर्माण हो जो पिछली सब सरकारों ने किया था है ये लोग ये लोग भी सरकारों में समर्थन करते थे भागिदार थे अब कहते हैं टोल टैक्स नहीं होगा टोल खाली करतो हूँ किसान का विशय छोड़कर के नई जगा पर क्यों जाना पड़ रहा है जो नीतिया पहले के समझ से चली आ रही है अब ये किसाना अंदोलन के आण में उनका भी विरोग कर रहे हैं टोल नाकों का विरोग कर रहे हैं साथियों ऐसी परिष्टिति में भी देश भर के किसानों ने कुरुशी सिधारों का बरपूर समर्थन किया बरपूर स्वागत किया है मैं सभी किसानों का आभार व्यक्त करता हूं मैं सर जुकागर के उनको प्रणाम करता हूं कि देश को आगे ले जाने के लिए देश के कोटी कोटी किसान आज इस निरने के साथ हिम्मत के साथ खड़े हुए है और मैं मेरे किसान भाईयों बेहनों को बरोसा दिलाता हूं कि आपके विश्वात पर हम कोई आज नहीं आने देंगे पिछले दिनों अनेक राज्य और यह बात समझ नहीं होगी अनेक राज्य चाहें असाम हो या इधर राजस्तान हो जम्मू कश्मीर हो ऐसे कई जगा पे पंचायतों के चुनाव हुए है इन में प्रमुक्ताया ग्रामिन ख्षेत्र के लोगों को ही बोड देना होता है प्रकार से किसान को ही बोड देना होता है इतना गुमरा करने वाला का खेल चलता था इतना बड़ा अंदोलन का नाम दिया जा रहा था होला किया जाता था लेकिन इसी के अगल बगल में जहां जहां चुना हुए हैं उन गाउंगे किसानों ने ये अंदोलन चलाने वाले जोटने लोग थे उनको नकार दिया है पराज उन्हों को खुला समर्धन किया है। साथियों तर्थ और तर्थ और तठ्थ के आधार पर हर कसोटी पर हमारे निर्णे कसे जा सकते हैं। उसमें कोई कमी है तो उसको इंगीत करना चाहिए। लोग तंत्र है। हमें सब प्रकार का भगवान ने ग्यान दिया ऐसा दावां हमारा नहीं है। मुद्दे पर चर्चा के लिए सरकार तयार है। समाधान के लिए हम खुला मन लेकर के चल रहे हैं। कई दल ऐसे भी हैं जो इनी कुर्शी शुधाकारों के पश्मे रहे हैं। उनके लिखित बयान भी हमने देखे हैं। वो आज अपनी कही बात से ही मुकर गए हैं। उनकी भाशा बदल गई है। वो राजनितिक नेता जो किसानों को ब्रमित करने में जुटे हुई है। जिनकी लोग तंत्र में रत्ती भर में स्रद्धा नहीं है। वो विश्वात ही नहीं करते डेमोक्रेसिव है। दुनिया के कई देशों में उनका परिश्य है लोगों को। ऐसे लोगों के। जोग भी उन्होंने कहा है पीछले दिमा। जिस प्रकार के अनल गरेर आरोप लगा है। जिस बाशा का प्रयोग किया है। पता नहीं कैसी कैसी इच्छाएं वेक्त की है। मैं बोल भी नहीं सकता ह। यह सब करने के बावजुब्वी। उन सब चीजों को सहन करने के बाद भी। कि उसको पट में उतार करके मन फंडार रख करके उन सब को सहन करते हुए। नम्रता के साथ, उन लोगों को भी जो हमारे गोर विरोध करने पर तुले हुए उनको भी कहता हूँ, मैं नम्रता के साथ कहता हूँ, हमारी सरकार किसान हित्में उनसे भी बात करने के लिए तयार है, लेकिन बात मुद्दों पर होगी, तरक और तच्छों पर होगी, साथियों, हम देश के अनदाटा को उन्नत करने के लिए हर संभो प्रयास कर रहे हैं, जब आत्म की उन्नती होगी, तो पुरे राष्ट की उन्नती ताय है, सिर्फ आत्म निर्भर किसान ही, आत्म निर्भर भारत के नीव डाल सकता है, मेरे देश के किसानों से आगर हैं, किसी के बहकावे में नाये, किसी के जूड को नस्विकारे, तरक और तथ्थ के आधार बनाकर ही सोचे विचारे, और फिर एक बार, देश भर के किसानों ने खुल करके जो समर्थन दिया है, ये मेरे लिए अत्यन संतोष और गर्व का विश्य है, मैं आपका बहुत आबारी हूँ, एक बार फिर से करोरो किसान परिवारों को, पी एम किसान सम्मान निधी के लिए मैं आपको बहुत बहुत बधाई देता हूँ, और मैं आपसे लगातार प्राथना करता हूँ, आपके लिए भी प्राथना करता हूँ, आप स्वस्त रहें, आपका परिवार स्वस्त रहें, इसी कामना के साथ आप सभी का बहुत पहुत आभार धन्वाद